Hello friends, welcome to my YouTube channel IESGATEWiz। इस वीडियो में RCC के IS 456 codal provisions को डिटेल में कंसेप्ट के साथ डिस्कस करूंगा। ये सीरीज का पार्ट 55 वीडियो है। पुराने वीडियोस के लिए आप YouTube channel की प्लेलिस्ट पर जाकर देख सकते हो, जहां पर प्रीवियस सभी वीडियोस अपलोडेड हैं। इस वीडियो में हम बेसिकली कवर करेंगे जो हमारे IS 456 के प्रोविजंस हैं pertaining to the provisions of concrete corbels in the buildings. ठीक है, and the aspects which will be covering includes हमारा जो corbels का फंक्शनल यूज है, बेसिक बिल्डिंग्स में हम क्यों उनको यूज कर रहे हैं, कहाँ पर इनका यूसेज है। उसके बाद हमारे डिजाइन एस्पेक्ट्स क्या हैं, हम डिजाइन कैसे करते हैं corbels की, और थर्ड इंपॉर्टेंट कि जो डिफरेंट फेलियर मोड्स हैं corbels के वो कैसे, फेलियर मैकेनिज्म कैसे होता है, और हमारा जो रिइंफोर्समेंट डिटेलिंग है जो सबसे सिग्निफिकेंट पार्ट है उन सभी लोगों के लिए जो फील्ड पे काम कर रहे हैं as a design engineer, as a structural engineer, वो सारे एस्पेक्ट्स मैं आपको यहाँ पर ब्रीफ में कवर करूंगा। So let's start. जो हमारे प्रोविजंस हैं that are covered under section 4 special design requirement for structural members and system. तो बेसिकली यहाँ पर स्पेशल डिजाइन रिक्वायरमेंट्स के अंडर में corbels की डिजाइन रिक्वायरमेंट को कवर किया गया है, which is governed under section 4 of IS 456 2000 code. ठीक है, तो सबसे पहले आते हैं डेफिनेशन पे। तो corbels बेसिकली हमारे क्या हैं, आप कैसे डिफाइन कर सकते हो? अगर हम एक जनरल लेमैन लैंग्वेज में बात करें तो बेसिकली corbels जो है एक शॉर्ट मेंबर्स हैं, शॉर्ट स्टब लाइक प्रोजेक्शंस हैं, शॉर्ट स्टेप लाइक प्रोजेक्शंस जो की बेसिकली ट्रंकेटेड या टेपर्ड रहेंगे। ध्यान रखना है, ट्रंकेटेड या टेपर्ड रहेंगे, मतलब एक फेस पे हमारी विड्थ ज्यादा होगी, एक फेस पर विड्थ कम होगी। ठीक है, और ये प्रोजेक्शंस कहां पर रहेंगे? From the face of column या वॉल्स। ठीक है, तो जनरली आपको RCC के कॉलम्स में ये देखने को मिलेगा या वॉल्स में देखने को मिलेगा। ठीक है, तो अगर इसका डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन देखें तो this is a pre fabricated building, जहां पर आप ये जो प्रोजेक्टेड एलिमेंट्स देख पा रहे हैं, these elements जो है these are monolithic.
सबसे सिग्निफिकेंट पार्ट ये है कि ये स्ट्रक्चरल एलिमेंट्स जो हैं ये कॉलम्स के साथ मोनोलिथिक है, यानी इनका रेनफोर्समेंट और कॉलम का रेनफोर्समेंट इंटीग्रल है, इंटीग्रेटेड है बेसिकली। अदरवाइज जो इनकी फंक्शनैलिटी है, जिस पर्पस के लिए हम इनको प्रोवाइड कर रहे हैं, that will not be served. तो ये इंपॉर्टेंट चीज है कि this is a integrated element with the wall or column. ठीक है, अब आते हैं पर्पस। तो आप यहां देख पा रहे हो, यहां पर आपकी एक बीम इस पर सपोर्टेड है। तो प्राइमरीली पर्पस ये हो गया, क्या पर्पस हो गया कि हमारा जो लोड है वो सपोर्ट करना है ऑफ लोड मेंबर। तो पहला यूसेज क्या हो गया, to support the load, to support the load from load bearing member. दूसरा पर्पस ये हो गया कि जो भी लोड आ रहा है उसको इस कॉलम में ट्रांसफर करना, to transmit the reactions to vertical structural members. जो हमारे कॉलम या वॉल पर ये सपोर्टेड है कॉर्बल्स, उस पर लोड ट्रांसफर कर देना। ठीक है, तो these are the vertical structural members में हमारा रिएक्शंस जो भी डेवलप हुए इनको ट्रांसमिट कर देना। अब हमारी कुछ डिजाइन रिक्वायरमेंट्स हैं जिसके बेसिस पे इसकी डायमेंशनल रिक्वायरमेंट हमारे कोड ने स्पेसिफाई की है। तो दो टर्मिनोलॉजीज आपने पढ़ी होंगी, एक है हमारा शियर स्पैन, जिसमें हमारी along the length shear force constant होगी। शियर स्पैन वो पोर्शन है जहां पर हमारी जो शियर फोर्स है वो कांस्टेंट रह रही है। ठीक है, दूसरा जो एलिमेंट है that is effective depth. Effective depth आपने पढ़ रखा है, from the centre of the reinforcement, from the centre of the main tension reinforcement to the outer face of that member. तो यहां पर आप देखेंगे तो यहां भी because it is a basically a stub like cantilever projection, तो कैंटिलीवर में बेसिकली हमारे जो टेंसाइल फोर्सेज आएंगी वो हमारे टॉप मेंबर में आएंगी। तो यहां पर आप डिपिक्शन के तौर पे मैंने दिखाया हुआ है कि we are providing a tension reinforcement in the top portion of this element. तो इस पे हमारी टेंसाइल स्ट्रेसेस हैं, तो we have provided this top steel bar. तो इसके सेंटर से हमारे this point जो जंक्शन है हमारा बेसिकली स्ट्रक्चरल एलिमेंट का इस वर्टिकल एलिमेंट के साथ, वर्टिकल मेंबर के साथ, this is called root of corbel. ध्यान रखना, ये बार बार टर्मिनोलॉजी यूज होगी। इस जंक्शन पॉइंट को जो टेपर्ड होकर आ रहा है, जो हमारे मेन स्ट्रक्चरल एलिमेंट के साथ मिल रहा है, उसको हम रूट ऑफ कॉर्बेल कहेंगे। तो ये जो दूरी हो गई this is called effective depth. और ओवरऑल डेप्थ हो गई हमारी H at the inner face.
इनर फेस हो गई और ये हमारा आउटर फेस हो गया कॉर्बल का। जो जंक्शन वाला पोर्शन है वो हमारा बेसिकली हो गया इनर फेस, और जो आउटर प्रोजेक्टेड पोर्शन के बाद हमारा जो फेस है वो हमारा हो गया आउटर फेस। तो कोड ये कहता है कि जो आपका लोड आ रहा है, आपने इस पे बीम सपोर्ट की, उसका जो रिएक्शन आया, ये हमारी बियरिंग है, बेसिकली ये स्टील पैड्स या इलास्टोमेरिक पैड्स के फॉर्म में हो सकती है। तो हम यहाँ पे अज्यूम कर लेते हैं this is a steel bearing. तो depending upon the requirement of bearing area यहाँ पर इसकी विड्थ हमारी डिसाइड होगी। तो कोड ये कहता है कि जो इनर फेस है उस फेस से जो वर्टिकल रिएक्शन जो लोड आ रहा है उसकी जो दूरी है that should be less than the effective depth of this corbel. तो हम ये कह सकते हैं कि ratio of shear span by effective depth, AV जो है हमारा shear span है divided by effective depth, that should be less than 1। ठीक है, तो ये जो दूरी है ये AV should be less than D। Shear span का सिग्निफिकेंट पर्पस यही हो गया कि हमारा shear force constant है, तो बेसिकली अगर एक कैंटिलीवर मेंबर है, इसको कुछ इस तरह डिफर कर सकते हैं, अगर इसका shear force diagram खींचेंगे तो कुछ इस तरह आएगा। ठीक है, तो shear force हमारी कांस्टेंट है, तो ये वाला जो लोड एप्लीकेशन वाला पॉइंट है और फेस ऑफ सपोर्ट है इसको हम AV कह सकते हैं, which is known as shear span in case of cantilever beam, जहां पर हमारा केवल एक एंड पे लोड सपोर्टेड है। तो इस तरह के जो एलिमेंट्स हैं उसमें हमारी ये पहली रिक्वायरमेंट हो गई। दूसरी रिक्वायरमेंट ये है आउटर फेस की। आउटर फेस की रिक्वायरमेंट ये है, यहां पर अभी हम फेलियर मैकेनिज्म की बात करेंगे, जहां पर मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा कि यहां पर जो वर्टिकल स्प्लिटिंग होगी under the action of the load, उसको प्रिवेंट करने के लिए, उसको कंट्रोल करने के लिए, यानी हमारा जो आउटर फेस पे जो सेक्शन है वो बहुत शैलो ना हो जाए, जिसकी वजह से हमारा फेल ना हो जाए कॉर्बेल, इस वजह से ये इंश्योर करने के लिए to prevent this vertical splitting failure, जो आउटर फेस पे हमारी डेप्थ है, depth of face at outer face कह सकते हैं, that should be greater than or equal to h/2। h/2 मैंने आपको बताया कि जो रूट ऑफ कॉर्बेल की लोकेशन पे, जंक्शन पे हमारी जो ओवरऑल डेप्थ h है उसका हाफ, यानी 0.5 h से ज्यादा या उसके बराबर होनी चाहिए। ठीक है, to prevent vertical splitting due to too shallow section at the outer face. ठीक है, तो ये हमारी रिक्वायरमेंट्स हैं जो कि अब यहाँ पर हम एलेबोरेट करेंगे वन बाय वन। ठीक है, तो दैट जो मैंने आपको एक्सप्लेन किया that is covered under this clause 28.1 की, जिसमें क्लियर कट लिखा हुआ है कि corbel is a short cantilever projection, जिसको मैंने स्टब लाइक प्रोजेक्शन बोला था। स्टब का मतलब बेसिकली है हमारा शॉर्ट पार्ट। शॉर्ट वर्ड जो बोल रहे हैं यहाँ पे, this is basically a stub. तो अब इसी वजह से कहीं कहीं आप स्टब वर्ड भी यूज करोगे। कॉर्बल is a short या stub cantilever projection which supports a load bearing member. Load bearing मतलब it is carrying the loads when the external loads are being applied. ठीक है, जहां पर पहली रिक्वायरमेंट मैंने आपको बता दी कि AV shear span by depth ratio जो है वो लेस देन 1 होना चाहिए। बिटवीन AV की डेफिनेशन क्या है, line of reaction to the supported load, ठीक है, and the root of the corbel is less than d, which is basically the effective depth of the at the root of the corbel. Corbel की जो डेप्थ का जो जंक्शन है, रूट है, वहां पर जो इफेक्टिव डेप्थ है, because यहाँ पे इफेक्टिव डेप्थ आपकी वेरी कर रही है, तो जो इनर फेस पे जो डेप्थ है वो डी है, ध्यान रखना है आपको। This depth is at the inner face for this specific requirement. जो दूसरी रिक्वायरमेंट है वो मैंने आपको बता दी कि outer edge of the contact area of supported load is not less than half of the depth at the root of the corbel. ठीक है, तो जो एच डेप्थ है this is at the root of corbel. ठीक है, तो जो आउटर फेस पे जो डेप्थ हो जाएगी that should be h root by 2। ठीक है, और जो फेस ऑफ सपोर्ट पे जो हमारी कॉर्बल की डेप्थ है उसके लिए हम जब प्रोविजंस 40.5.1 डिस्कस करेंगे तो वहां से गवर्न होती है, तो will not going into that clause at this moment. ठीक है, तो अब यहां पर आप देख पा रहे हैं कि this is the element. ठीक है, एक यहां पर ये आउटर फेस हो गया, ये इनर फेस हो गया, जहां पे मैंने बताया this is H, this is D outer, ठीक है, this is tapered portion and this यहाँ पे हमारा लोड आ रहा होगा, इसकी डेप्थ हो गई ये शियर स्पैन वाली AV। This element is basically a corbel जिसके ऊपर ये सपोर्टेड है, तो यहाँ पर थोड़ा सा गैप दिख रहा है, that gap is having a bearing pad, जो कि हमारे दो पर्पस सर्व कर रहा है। पहला पर्पस है कि जो भी लोड आ रहा है उसको इवनली डिस्ट्रीब्यूट करना, to distribute the reaction evenly. ठीक है, दूसरा पॉइंट है, एक तो रिएक्शन को डिस्ट्रीब्यूट करना यूनिफॉर्मली जो भी लोड ऊपर से आ रहा है, and to have uniform contact surface. Contact surface जो है वो यूनिफॉर्म होना चाहिए, इस पर्पज से हम ये एक बियरिंग पैड दे रहे हैं। ठीक है, This is the face, this is the width, inner face of the column wall. यहाँ पर जो आपको ये मार्क दिया, this is the inner face, this is the upper horizontal ledge of this member is called upper horizontal ledge of the corbel. ठीक है, यहाँ पे कुछ रेनफोर्समेंट की डिटेलिंग दी हुई है, इसको अभी मैं फिर से डिटेल में डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो जनरली आपके जो ये एलिमेंट्स हैं कहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे? Generally found in columns of industrial buildings, columns of industrial buildings, जहां पे प्री फैब्रिकेटेड बेसिकली कंस्ट्रक्शन चल रहा होगा, to support the gantry girders, to support gantry girders, जहां पे इसके ऊपर भी फर्दर हमारी रेल्स रहेंगी जिसके ऊपर हमारी माउंटेड रहेंगी क्रेन्स। ठीक है, तो जनरली आप देख रहे हो कि प्रीकास्ट कंस्ट्रक्शन में ये अरेंजमेंट है, and purpose is to provide seating, to provide seating for the beams. अब आते हैं इनकी डिजाइन रिक्वायरमेंट्स के। तो डिजाइन रिक्वायरमेंट को समझने से पहले जो लोड ट्रांसफर मैकेनिज्म है वो आपको समझना पड़ेगा, तभी आप डिजाइन रिक्वायरमेंट समझ पाओगे। तो लोड ट्रांसफर जो मैकेनिज्म है ये हमारा कोड जो रेफरेंस लेता है that is derived from the European code. European code के रिक्वायरमेंट के हिसाब से हमारी रिक्वायरमेंट, हमारे कोडल प्रोविजंस सेम फॉलो करते हैं कि लोड हमारा बेसिकली ट्रांसफर कैसे हो रहा है under the action of the external load, जब कॉर्बल पर लोड आ रहा है तो उसके लिए हम ये कंसीडर करते हैं कि जो हमारा कॉर्बल है that behaves as a strut and tie model. ठीक है, तो स्ट्रट एंड टाई मॉडल पे इसकी जो लोड ट्रांसफर मैकेनिज्म हम समझ सकते हैं। स्ट्रट बेसिकली कंप्रेशन मेंबर है, टाई हमारा टेंशन मेंबर है। ठीक है, तो यहां पर आप देख रहे हैं this is the applied load, जो बेसिकली डिजाइन लोड होगा इसके लिए, कॉर्बल के लिए। ठीक है, तो यहां पर टेंशन आएगा, तो यहां वाले पोर्शन में हमारा एक टेंशन टेंसाइल फोर्स डिपिक्ट कर रही है, यहां हमारा ये वाला पोर्शन कंप्रेशन में होगा, तो ये वाला हमारा कंप्रेशन स्ट्रट होगा और ये हमारा टाई होगा। तो ये बेसिकली स्ट्रट होगा which is under compression and this will behave as a tie member. ठीक है, और इनके जो वर्टिकल एंड हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट्स हैं वो एक दूसरे फोर्सेस को बैलेंस आउट कर रहे होंगे अंडर the equilibrium. तो वेक्टर में फोर्स पॉलीगन अगर हम बनाते हैं तो this is the tensile force, ठीक है, this is the वर्टिकल फोर्स जो हमारी अप्लाइड लोड है, and this is the strut action of the concrete. ठीक है, तो ये वाला जो मेंबर है ये टेंसाइल पोर्शन वाला टी है, ये हमारा कंक्रीट में जो कंप्रेसिव फोर्सेज आ रही हैं उसको टैकल करने के लिए उसका जो वर्टिकल कंपोनेंट होगा वो इस अप्लाइड लोड को बैलेंस आउट करेगा। ठीक है, तो इसके बेसिस पर यहाँ कोड ने कुछ डिजाइन अजम्पशंस दिए हुए हैं। यहाँ पर कहा गया है कि जब concrete and the reinforcement may be assumed, तो रेनफोर्समेंट बेसिकली हमारा क्या हो गया, टेंशन टाइज हो गए, which is capable of taking the tensile stresses, और जो हमारा कंक्रीट है that is capable of taking the compressive loads, तो concrete is considered as a compression struts. तो कंक्रीट हमारे कंप्रेशन स्ट्रेस हो गए और जो रेनफोर्समेंट हो गया ये टेंशन टाइज हो गया। अब दो डिफरेंट मटेरियल्स हैं, तो इनके डिजाइन के लिए हमें कुछ एक सर्टेन अजम्पशंस लेने होंगे, जिसमें हमारी सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि कंपेटिबिलिटी ऑफ स्ट्रेंस आपको लेना पड़ेगा डिजाइन में। ठीक है, इसमें कहता है कोड कि compatibility of strains between strut and tie at the corbel root should be ensured. Corbel root हमारा ये वाला पॉइंट हो गया, इस पॉइंट पे हमारी स्ट्रेंस की कंपेटिबिलिटी इंश्योर करनी है। जो magnitude of resistance provided to horizontal force, horizontal force जो बियरिंग आपने लगाई वहां पर जो फ्रिक्शनल फोर्सेस जनरेट हो रही हैं, that is horizontal forces should not be less than. ठीक है, तो ये हमारा टेंशन है बेसिकली। ठीक है, this tension will be balanced by, will be balancing this horizontal force, and this magnitude of resistance should not be less than 1/2 of the design vertical load on the corbel. ठीक है, तो ये चीज ध्यान रखना है कि जो रेजिस्टेंस ऑफर्ड हो रहा है इस हॉरिजॉन्टल फोर्स NVU के लिए, that should be greater than or equal to 1/2 of the design vertical load. ठीक है, ये एक डिजाइन रिक्वायरमेंट है। दूसरी रिक्वायरमेंट ये है कि जो हॉरिजॉन्टल लिंक रिक्वायरमेंट है, जो नेक्स्ट क्लॉज में हम डिस्कस करेंगे, वो इंश्योर करेगी सेटिस्फैक्टरी सर्विसेबिलिटी परफॉर्मेंस। तो जो लोड ट्रांसफर मैकेनिज्म है कुछ इस तरह है कि जो डाउनवर्ड रिएक्शन VU आया from the load is resisted by the vertical component of diagonal compression strut which carries the load down into the column. तो ये बेसिकली हमारा कॉलम है, तो जो हमारा डाउनवर्ड लोड आ रहा है that is resisted by this, ये कंप्रेशन स्ट्रट है, अंडर कंप्रेशन रहेगा, ये इसका जो वर्टिकल कंपोनेंट रहेगा ये इस लोड को VU को काउंटर करेगा, ठीक है, उसको रजिस्ट करेगा और फर्दर हमारा इस कॉलम में ट्रांसफर करेगा। जो हॉरिजॉन्टल लोड NU है that is directly resisted by tension in the bars. तो ये हमारा ये जो टेंशन है रेनफोर्समेंट बार आप यहाँ पे डालोगे वो उससे रजिस्ट होगा at the top of corbel. These bar also resist the outward thrust at the top of concrete strut. जो आउटवर्ड थ्रस्ट है बेसिकली इस वाले मेंबर, इस सेकेंड कंप्रेशन मेंबर की वजह से आएगी, तो इस इसका भी जो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है उसको ये टेंशन टाइज रजिस्ट करेंगी। तो बेसिकली ये थ्रस्ट एक्टिंग कंप्रेशन स्ट्रट होगा। तो vertical component of the thrust in the strut act as a tensile force acting downwards into the supporting column. ठीक है, at the other end of the corbel the tension in the ties is kept in equilibrium by the horizontal component of second compression strut. ठीक है, तो जो हॉरिजॉन्टल टेंशन है यहाँ पर, इसका जो कंपोनेंट होगा that will be in equilibrium for design considerations. ठीक है, तो ये यूरोपियन कोड ने जो रिकमेंडेशंस दी थी कि हमारा स्ट्रट एंड टाई मॉडल, उसका एक एक्सट्रैक्ट दिया हुआ है, जहां पे it has been assumed कि जो हमारा फेस है नियर कंसंट्रेटेड लोड है या प्लेन है, वहां पर हमारी non linear stress distribution exist कर रही है। जो स्ट्रट एंड टाई मॉडल है that utilizes the lower bound theory of plasticity, जो अभी मैं यहाँ पे एलेबोरेट नहीं कर रहा हूँ, जिसके according under a given system of external load if a stress distribution throughout the structure can be found such that all conditions of equilibrium are satisfied and the yield condition is not violated. ठीक है, तो ये हमारे वेरियस फेलियर मैकेनिज्म है जो कि आपको कॉर्बल में देखने को मिल सकते हैं। पहला जो मैकेनिज्म है that is flexure tension failure. इन्हीं मैकेनिज्म के अकॉर्डिंग हमने अपने रेनफोर्समेंट की डिटेलिंग डिसाइड की है। तो फ्लेक्चर टेंशन फेलियर जो है ये हमारा मोस्ट कॉमन मोड है, जिसमें बेसिकली क्या होगा, जो स्लोपिंग फोर्स का बॉटम वाला पोर्शन है यहाँ पर हमारी क्रशिंग हो जाएगी कंक्रीट की after extensive yielding of tension reinforcement. जो टेंशन रेनफोर्समेंट आपने प्रोवाइड किया इसकी यील्डिंग के बाद यहाँ पर इस जंक्शन पे एक्सटेंसिव क्रैकिंग मिलेगी। फ्लेक्चर कंप्रेशन फेलियर में क्या होगा, crushing of concrete at the base of the corbel. यहां पर था कि bottom of sloping face of the corbel results in crushing of concrete strut at the base of the corbel before the yielding of reinforcement. Diagonal splitting failure में क्या हुआ, सडन स्प्लिटिंग हो गई along the line from the bearing plate to the base of corbel. तो फिगर ए जो है आप देख पा रहे हो, ये स्प्लिटिंग जो हो रही है डायगोनल स्प्लिटिंग हो रही है from the load application point and root of the corbel. तो ये हमारी डायगोनल स्प्लिटिंग हो गया। ये हमारा जो शेयरिंग फेलियर है ये इसमें जिसमें शॉर्ट इंक्लाइंड क्रैक्स होंगे along the weakened plane. Another possibility is failure in direct shear along a plane more or less flush with a vertical face. तो मल्टीपल छोटे छोटे इंक्लाइंड क्रैक्स हैं जिसके अलोंग हमारा जो कॉर्बल है वीकेन हो जाएगा and there will be a shearing failure. If the reinforcement is not detail, अगर रेनफोर्समेंट प्रॉपर नहीं है तो shearing of portion outside the reinforcing bar takes place. ठीक है, अगर रेनफोर्समेंट डिटेलिंग प्रॉपर नहीं होगी तो जहां पर रेनफोर्समेंट प्रोवाइडेड नहीं वहां से हमारा शेयर ऑफ हो जाएगा under the action of the load. अगर कॉर्बल डेप्थ हमारी शैलो है आउटर फेस पे तो डायगोनल क्रैक जो होंगे which may intersect the sloping surface of the corbel, ये स्लोपिंग सरफेस को इंटरसेक्ट करेंगे। इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए हमने जो आउटर फेस की डेप्थ है that has been taken care कि हमारी ये फेस की अगर हाइट h है तो इससे हाफ से ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है। तो पोटेंशियल फेलियर सरफेस को फेलियर सरफेस दिखाया हुआ है कि अगर हमने रेनफोर्समेंट कुछ ऐसा डाला है, ये टेंशन रेनफोर्समेंट हो गया, ये उसकी एंकरेज हो गई डेवलपमेंट लेंथ के फॉर्म में, स्लोपिंग फेस के अलॉन्ग हमारा रेनफोर्समेंट हो गया, तो इसके बाहर से हमारा ये पोर्शन स्प्लिट हो जाता है कभी कभी। तो these are the failure mechanism जिसके ऊपर, इसके बेसिस पर हमने फर्दर डिटेलिंग की कि हम जो रेनफोर्समेंट प्रोवाइड कर रहे हैं वो कैसे प्रोवाइड कर रहे हैं। तो बेसिकली हमारा रेनफोर्समेंट दो फॉर्म में हो गया स्ट्रट एंड टाई मॉडल के हिसाब से, कि टाई के लिए हमने क्या किया, टॉप पोर्शन में एक टेंशन रेनफोर्समेंट प्रोवाइड किया और उसको हमें एंकर करना पड़ेगा because column में हमारे ये लॉन्गिट्यूडनल बार्स हैं, इसको एंकर करने के दो तरीके हैं। तरीके ये हैं कि हम इसको बेंड करके लाएं और एक लूप बना दें, ठीक है। तो पहला तरीका है कि bending back the bars to form a loop, ठीक है। दूसरा तरीका है कि इसको हम इसके साथ वेल्ड कर दें, ठीक है। तो ये दो तरीके यहाँ पे एंकरेज के लिए दिए हुए हैं कि जो मेन रेनफोर्समेंट है, तो बेसिकली ये जो रेनफोर्समेंट है ये आपका मेन रेनफोर्समेंट है, this is the main tension reinforcement, ठीक है, which is taking the primary tensile forces. और जनरली ये अरेंजमेंट हम तब फॉलो कर रहे हैं जब हमारा जो डिटेल में मेन टेंशन रेनफोर्समेंट बार है वो उसका डायमीटर हमारा 20 mm या उससे ज़्यादा है। इससे कम होगा थोड़ा सा डिटेलिंग में फ़र्क आएगा, बट एलिमेंट्स हम समझ लेते हैं। ये एलिमेंट्स जो हैं ये हमारे हॉरिजॉन्टल लिंक्स हैं, ठीक है, these are the horizontal links. Total area should not be less than 50% of the area of the main reinforcement. तो ये जो हॉरिजॉन्टल लिंक्स आप प्रोवाइड कर रहे हो basically these are the shear reinforcement which takes care of the propagation of inclined cracks. हमारे जो क्रैक्स हैं वो प्रोपोगेट ना करें, तो shear reinforcement हमारा जो प्रोवाइड करना है आपको वो है, and this should be greater than 50% of the main reinforcement, ठीक है। 0.5 से ज़्यादा होना चाहिए मेन रेनफोर्समेंट जो आपने टेंसाइल रेनफोर्समेंट प्रोवाइड किया। अब इनको एंकर करने के लिए हम शियर स्ट्रिप्स भी देते हैं, वो भी आपको दूसरे ड्राइंग में दिखा दूंगा। तो शियर स्ट्रिप्स हो गए, ठीक है। दूसरी यहाँ पर एक रिक्वायरमेंट ये कहते हैं कि जब हमारा लोड आया तो एक बियरिंग एरिया होगा उसका, तो इन केस हम अगर इसको वेल्ड करने वाले हैं तो ये इंश्योर करना है कि बियरिंग एरिया के फेस से ये जो दूरी है at least this should not be less than vertical cover to the plate. तो यहाँ पे जो हमारा कवर है टाई रेनफोर्समेंट का, उतना गैप हमारा होना चाहिए बियरिंग एरिया से। ये पहली रिक्वायरमेंट थी वेल्डिंग की।
ठीक है। और in this case the bearing area of the load should not project, bearing area of the load से यानी जो हमारी बियरिंग प्लेट आपने दी उसकी एज से जो दूरी है should not project beyond the straight portion of the bars forming the main tension reinforcement. ठीक है, तो ये एक रिक्वायरमेंट हो गई। ये आपका हमारा ये वाला जो पोर्शन है, अगर हम इसकी बात करें, ये वाला जिसको अब मैं हाईलाइट कर रहा हूँ, ये पोर्शन जो है this portion is under compression. ठीक है, बट एक ये फ्रेमवर्क प्रोवाइड कर रहा है इस स्ट्रिप शियर स्ट्रिप अरेंजमेंट को होल्ड करने के लिए। तो जो ये वाला अरेंजमेंट है this is along the outer face and sloping face of the corbel. इसमें जो लास्ट वाला पोर्शन है ये हमारा एंकरेज है which is known as compression anchorage. ठीक है, तो पूरा एक फ्रेमवर्क को होल्ड करने के लिए, बेटर एफिशिएंटली परफॉर्म करने के लिए ये हम अरेंजमेंट देते हैं कंप्रेशन में। ठीक है, ये हमारा अरेंजमेंट थोड़ा सा आप तब देख रहे हैं जब हमारा जो मेन रेनफोर्समेंट का डायमीटर है ये 16 mm बार से कम है। ठीक है, तो ये हमारा कंप्रेशन बार्स जो है, ये कंप्रेशन बार्स, ये वाला sorry, this is the compression bar, total area of this should be not be less than 1000 mm square per metre width of the corbel. ध्यान रखना ये जनरल डिजाइन रिक्वायरमेंट है कि जो हमारा कंप्रेशन वाली रिक्वायरमेंट है this should be 1000 mm square area होना चाहिए per metre width of the corbel. ठीक है, ये मैंने आपको शियर रेनफोर्समेंट आपको बता दिया, मेन टेंसाइल रेनफोर्समेंट आपका ये हो गया, ये वाला आपका टेंशन लूप हो गया। ठीक है, दो इंपॉर्टेंट चीज है कि जब आप इस तरह का अरेंजमेंट दोगे तो two column link should be placed close to corbel loop. Corbel top जो रेनफोर्समेंट है उसके पास आपको दो लॉन्गिट्यूडनल रेनफोर्समेंट्स जो हैं वो पास पास देने हैं जो स्ट्रिप्स हैं। ठीक है, तो ये आपका टॉप मेन रेनफोर्समेंट का आप डेवलपमेंट लेंथ देख पा रहे हैं कि this is how the development length in standard 90 degree hook is provided. इसके लिए अलग मैंने सेपरेट वीडियोस बना रखे हैं that will be able to understand. ठीक है, उसके बाद हमारा शियर रेनफोर्समेंट भी मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया कि shear reinforcement should be provided in the form of horizontal links. ठीक है, तो कॉर्बल्स में ध्यान रखना है आपको, शियर रेनफोर्समेंट आपको हॉरिजॉन्टल लिंक्स के फॉर्म में प्रोवाइडेड है, जो कि कंप्रेशन फेस, कंप्रेशन वाला जो हमने रेनफोर्समेंट प्रोवाइड किया है और जो मेन टेंशन रेनफोर्समेंट है उसमें एंकर्ड है with the help of these closed stirrups and ties. तो एरिया ऑफ क्लोज्ड स्ट्रिप्स को AH बोल रहे हैं, और जो शियर रेनफोर्समेंट है वो हमारा टॉप रेनफोर्समेंट से 2/3 d, d is the effective depth, जो हमारा टेंशन रेनफोर्समेंट का सेंटर है उससे हमारी जो रूट है, रूट ऑफ कॉर्बल, वो जो डेप्थ है वो d है, तो 2/3 डेप्थ तक हमें शियर रेनफोर्समेंट प्रोवाइड करना है। ठीक है, this reinforcement should not be less than 1/2 of the area of main tension reinforcement and should be adequately anchored. तो इस पूरे एंकरेज को इंश्योर करने के लिए हम ये फ्रेमवर्क प्रोवाइड कर रहे हैं। तो this is the primary reinforcement. ठीक है, Framing bar to anchor stirrups or ties. तो ये बेसिकली एक तरीके से ये वाला जो बार है मैंने आपको बताया, this is basically a framing bar जो कंप्रेशन एंकरेज जिनके आगे आप प्रोवाइड कर रहे हो। फिर resistance to apply to horizontal force, additional reinforcement connected to supported member should be provided to transfer this force entirely. ठीक है, तो ये हमारी कुछ स्पेशल रिक्वायरमेंट्स थी कॉर्बल के लिए। I hope मेरा वीडियो आपको हेल्पफुल होगा। So thank you and all the best.